अब देखे बच्चों कुर्शन नमर 18 में सबसे पहला नमर जो है तीन तीन एस्टर दिखाए गए हैं और इसका के वेज़ के साथ रियक्शन करवाना बच्चों जिसा कि आपको पता है एस्टर का रियक्शन जब हम करवाएंगे नुकलोफाइल के साथ तो मेकेनिजम लगेगा एसे इन एई और यह बच्चों यहां से तूट जाएगा और फाइनली फाइनली बच्चों यह बनेगा कार्बाक्सलिक एसिड और साथी साथ यह बाई प्रोड़क्ट में अलकॉल बनाएगा और बच्चों जैसा कि आपको पता है इंटर मोलेकुलर एसिड बेस रेक्शन हो करके यह कार्बाक्सलिक ग्रोप एनायन में कनवर्ट हो जाएगा और जो दूसरा पार्ट है और डैस ओ एच में कनवर्ट हो जाए ठीक है ना लेकिन एच प्लस मिलने के बाद यह भी फाइन जैसे आप यहां पर करोगे बच्चों तो कार्बाक्सलिक बना दो आप यहां पर भी कार्बाक्सलिक बना दिया बच्चों और यहां भी कार्बाक्सलिक बना दिया ठीक है ना यह बना दिया अब बच्चों अब इसका PCL5 के साथ रियक्शन जब आप करोगे तो कार्बाक् सीयल में कनवर्ट होगा और ये भी बच्चों सीयो सीयल में कनवर्ट होगा हो गया फिर उसके बाद आ lithium-almonium hydride lithium-almonium hydride क्या करेगा तो lithium-almonium hydride जो है lithium-almonium hydride क्या करेगा ये तिनों का reduction करके इनको alcohol बना देगा alcohol में convert कर देगा करने दिजे तो बच्चों यहां से यह OH बन गया फिर यहां से बच्चों OH बन गया और फिर यहां से भी OH बन गया बन गया अलकॉल, हमें सहाँ दर पहुंच गए बच्यों. अब आफरी इस टेप आफरीॉोज गए है आफरी स्कर्णषनasta में वहां. जब इसको हमें एज-प्लस के साथ हीट करेंगे ऑभी के साथ हीट करेंगे ज़ों, तो आपको जैसा की पता है H+, एलकोहल का जब H+, के साथ हीट करते हैं बच्चों क्या होता है? Elimination reaction होता है है नहीं, mechanism लगेगा E1 E1 mechanism लगेगा बच्चों सबसे पहले step में यहां से OH हटेगा, कार्वो केटाइन बनेगा है न बच्चों, कार्वो केटाइन बनेगा चलिए बनाते हैं कार्वो केटाइन बनाएंग बच्चों तो यहां पर OH ऐसे रहेगा और यहां पर OH ऐसे रहेगा अब क्या करना है? तो अब बच्चों देखें, एक तो possibility है बच्चों कि यह product बन जाए तीनों जगा से H प्लस अटाएं और फिर अलफा बीटा एलिमिनेशन करके बीटा में से H प्लस अटा देंगे वह अलफा कारवन से ह हटा दिया बीटा से H प्लस अटा दिया बच्चों, ठीक है न? तो double bond, double bond, double bond तीनों बनेगा जो कि option number A यह दिया हुआ है, जो कि लगड़ा है correct answer होगा, लेकिन नहीं एक और possible product होगा बच्चों ठीक है न? वो possible product होगा benzene और benzene ही इसमें ज्यादा stable product होगा, इसलिए major product benzene होगा, ठीक है न? यह भी बनेगा बट benzene के सामने इसकी stability बहुत कम है, 3-member ring है और तो और 3-3 SP2 carbon है बच्चों इसमें present, इसलिए यह highly unstable है तो B इसका correct answer, अब हमें यही समझना है कि B कैसे बना है तो बच्चों 3-member से 3-member से 6-member कैसे बना होगा सोचिए तो obviously बात है, ring expansion लगा होगा तो ring expansion लगाए बच्चों जिस carbon पर positive charge है उसको 1-2-3 1-2-3 और 4-member का ring बनेगा बना दीजे उसके बाद बच्चों 1-2-3-4 इसके उपर भी लिख दीजे तीसरे पर बच्चों 1-OH यहां लगा दीजे फिर बच्चों चौते पर भी 1-OH यहां लगा दीजे लगा दिया, फिर बच्चों दूसरे पर आएगा positive charge अब उसके बाद यहां से H-plus का रिमूबल कर दीजे जैसे H-plus का रिमूबल करोगे बच्चों यहां से ठीक है ना जैसे H-plus का रिमूबल करोगे तो आपको यहां पर double bone बनता हुआ देख जाएगा, ठीक है ना 1-2 के बीच में double bone यहां पर और ट्राइब कीजिए, शुरू कीजिए, अब अपने आप से खुद से सोचिए, तो बच्चों यहां से इसको तोडेंगे, जैसे ही तोडेंगे बच्चों तो फिर से क्या होगा बताईए यहां पर आएगा positive charge है ना, है एच प्लस के साथ हीट करेंगे तो यहां से ह्ट्टो का रिमूबल होगा, इवन मेकनिजम लगेगा है एच प्लस ह्ट्टो रिमूव होने के बादे हाँ आपर कार्वो के टैंग बनेगा बच्चों और फिर से यह बनेगे अब बच्चों यह one, यह two, यह three, यह four और यह five फिर से लगा दीजे ring expansion क्या लगा दीजे ring expansion इसे ring expansion लगाओगे बच्चों तेहां पर five member का ring बनेगा number कर दीजे इस प्रकार से इससे क्या होता है गलती होने की संबावना काम हो जाती है अब देखे बच्चों one, two, three, three पर हमें एक ओएच इस तरह से दिख रहा है लगा दीजे पहले one, two, three पर लगा दीजे फिर बच्चों four, five के विच में double bone दिख रहा है यह भी लगा दीजे आप और one, two में बच्चों ring expansion होगा तो पता है आपको दूसरे पर bone टूटे गा इसलिए positive charge दूसरे पर आएगा अब बच्चों हमें यहां से h plus का removal करना है ठीक है ना जैसे h plus का removal करोगे तो बच्चों यहां पर finally आपको double bone बनता हुआ देख जाएगा यहां पर हमने बना द अब फिर से बच्चों यहां पर देखिए यह ओएच है यह ओएच है यहां तक आप पहुंच गए होंगे फिर से video रोक दीजिए और try किजिए खुद से कि आप six member का ring बना पा रहे हो या नहीं बना रहे हो ठीक है ना बच्चों अब क्या करोगे फिर से यहां से bone को तोड़ दो बच्चों यहां पर positive charge लगा दो फिर यह one यह two यह three यह four यह five और यह six तो बच्चों यहां पर फिर से लगा देंगे ring expansion अपने मन से यहां पर six member का ring बना दीजिए कोई दिकत की बात नहीं है one two three four five और six कर दिया बच्चों अब देखिए one or two के बीच में लगा दीजिए double bone one or two के बीच में लगा दीजिए double bone पहले तो आएगा two पर positive पहले तो two पर आएगा positive charge चलिए दो statement कर लेते हैं कोई बात पहले two पर लगा दीजिए positive charge लगा दिया अब बच्चों देखिए कहां कहां पर है three four पर आपको double bone देख रहा है लगा दीजिए फिर five six में double bone देख रहा है पर दो product बनेंगे ए भी बनेगा और बी बनेगा लेकिन बी की stability आप समझते है यह बहुत ज्यादा है इसलिए major product बच्चों भी होगा ठीक है ना और रही बात question number 19 तो यह अभी मैंने कुछ दिर पहले ही explain किया था इसको बोलते बच्चों alpha hydroxy acid को जब हमें हीट करते हैं इसके दो मुल यूज में लिए जाते बच्चों तो क्या बनता है लेक्टाइट compound बनता है बच्चों बनता है ना जो कि मैंने आपको समझाया था कैसे बनता है यह समझ सकते हो आप देखो तो Sercs यह लेक्टो आप लिक दिया कि वच्चों यहां पर सी यहां पर लिख दो और यहां पर नाखिक Вам प्रंज डिए फिर यहां पर वच्चों श्याज़ली करते हैं ने खास पेटर्न में स्कुर्म रंज करना होता है ताफिक करबोक्स लिक के सामने अल्कोहल आ जाए ठीक है न बच्छों और यहां से बच्छों H2O का Removal कर दो यहां से भी आप H2O का Removal कर दो ठीक है ने इन नो MEDITION होगा H2O का Removal होगा बच्छों जही से H2O का Removal होगा तो देखो यह CO का Bonding किसके साथो जाएगा है ना CO का borending किसके साथो जाएगा बच्छो देखो है हाँ पर बनाते हैं CH फ्र यहां पर बच्छो C CO O और यहां पर देंगे O फिर यहांपर CO ऐसे बन गया फिर बच्छों यहां पर CH यह जूर जाएगा इस से CS 3 से और यहाँ पर जुड़ेगा बच्चों सीलेज दिए यही तो है देखिए option number A इसका correct answer ठीक है ना इसका नाम उता है लेक्टाइड तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह जी समझ में आ गया होगा कुछ भी नया जो भी आपको सीखने को मिले उसको हमेशा अपने notebook में add करते जाना चाहिए देखिए classroom में जो teacher पढ़ाते हैं वो तो हम सीखते ही है question के द्रम्यान भी हम बहुत कुछ सीखते है ठीक है ना तो इसलिए जब आप यह video solution देखते हो और कुछ भी आपको सीखने को मिलता है तो उसको आप जरूर note करते जाया करो और आपको video कैसा लगता है आप अपना response comment के माद दें से जरूर बताया कीजिए ठीक है ना